शुक्रवार संतोशी माता वरत कथा, शुक्रवार के दिन मा संतोशी का वरत पूजन किया जाता है, इस पूजा के दोरान माता की आरती, पूजन तथा अंत में माता की कथा सुनी जाती है, आये जाने, शुक्रवार के दिन की जाने वाली संतोशी माता वरत कथा, संतोशी मात वरत कथा एक बुर्या थी, उसके साथ बेटे थे, छह कमाने वाले थे जबकी एक निकमा था, बुर्या छहों बेटों की रसोई बनाती, भोजन कराती और उनसे जो कुछ जूठन बचती वह सात्वें को दे देती, एक दिन वह पतनी से बोला देखो मेरी मां को मुझ पर कितन प्रेम है, वह बोली क्यों नहीं, सबका जूठा जो तुमको खिलाती है, वह बोला ऐसा नहीं हो सकता है, मैं जब तक आंखों से न देख लूँ, मान नहीं सकता, बाहु हंस कर बोली देख लोगे तब तो मानोगे, कुछ दिन बाद त्योहार आया, घर में साथ प्रकार के भोजन और चूर में के लड़ू बने, वह जांचने को सिर दुखने का बाहाना कर पतलावस्तर सिर परोणे रसोई घर में सो गया, वह कपड़े में से सब देखता रहा, चहुंग भाई भोजन करने आय, उसने देखा, माने उनके लिए सुंदर आसन बिछा नाना प्रकार क के उन्हें जमाया, वह देखता रहा, चहुंग भोजन करके उठे तब माने उनकी जूठी थालियों में से लड़ूं के तुप्रे उठा कर एक लड़ू बनाया, जूठन साफ कर बुर्या माने उसे पुकारा बेटा, चहुंग भाई भोजन कर गए अब तु ही बाकी है, उ आतवे बेटे का परदेश जाना चलते समय पतनी की याद आ गई, वह गोशाला में कंडे उपले थाप रही थी, वहां जाकर बोला हम जावे परदेश आवेंगे कुछ काल, तुम रहियो संतोश से धर्म आपनो पाल, वह बोली जाओ पिया आनंद से हमारों सोच हटाए, र बोली मेरे पास क्या है, यह गोबर भरा हाथ है, यह कहकर उसकी पीठ पर गोबर के हाथ की थाप मार दी, वह चल दिया, चलते चलते दूर देश पहुंचा, परदेश में नौकरी वहां एक साहुकार की दुकान थी, वहां जाकर पने लगा भाई मुझे नौकरी पर रख ल तो साहुकार को जरूरत थी, बोला रह जा, लड़के ने पूछा तंखा क्या दोगे, साहुकार ने कहा काम देख कर दाम मिलेंगे, साहुकार की नौकरी मिली, वह सुबह सात बजे से दस बजे तक नौकरी बजाने लगा, कुछ दिनों में दुकान का सारा लेंदेन, वह कुछ वर्ष में ही नामी सेथ बन गया और मालिक सारा कारोबार उस पर छोड़ कर चला गया। कथा सुनने लगी और पूछा बाहिनो तुम किस देवता का वरत करती हो और उसके करने से क्या फल मिलता है। यदि तुम इस वरत का विधान मुझे समझा कर कहोगे तो मैं तुम्हारा बड़ा अहसान मानूँगी। तब उनमें से एक स्त्री बोली सुनो यह संतोशी माता का है। इसके करने से निर्धनता, दरिद्रता का नाश होता है और जो कुछ मन में कामना हो, सब संतोशी माता की क्रिपा से पूरी होती है। तब उसने उस से वरत की विधी पूछी। सुनने वाला कोई न मिले तुधी का दीपक जला उसके आगे या जल के पात्र को सामने रख कर कथागना। जब कार्यसिद्ध नहो नियम का पालन करना और कार्यसिद्ध हो जाने पर वरत का उध्यापन करना। तीन मास में माता फल पूरा करती है। यदि किसी के ग्रह फल सिद्ध होने पर उध्यापन करना चाहिए बीच में नहीं। माता के दिया और उन पैसों से गुडचनाले माता के वरत की तय्यारी कर आगे चली और सामने मन्दिर देखकर पूछने लगी यह मनदिर किसका है। आ पहुंचा यह देख जेठ जिठानी मुह से कोडने लगे लड़के ताने देने लगे काकी के पास पत्राने लगे रुपया आने लगा अब तो काकी की खातिर बढ़ेगी बेचारी सरलता से खती भैया कागज आवे रुपया आवे हम सब के लिए अच्छा है ऐसा कहकर के दर्शन मांगती हूँ तब माता ने प्रसन्न होकर कहा जा बेटी तेरा स्वामी आएगा यह सुनकर खुशी से बावली होकर घर में जा काम करने लगी अब संतोशी मा विचार करने लगी इस भोली पुत्री को मैंने कह तो दिया कि तेरा पती आएगा लेकिन कैसे वह तो लगा माता सोता भी नहीं जागता भी नहीं हूँ कहो क्या आगया है माक ने लगी तेरे घरबार कुछ है की नहीं वह बोला मेरे पास सब कुछ है माम बाप है बाहु है क्या कमी है मा बोली भोले पुत्र तेरी बाहु धोर कश्ट उठा रही है तेरे माम बाप उसे परिशा नहीं आता, कैसे चला जाओं। नहीं आता, कैसे चला जाओं। के तीन बोज बना ले, एक नदी के किनारे रख और दूसरा मेरे मंदर पर वह तीसरा अपने सिर पर, तेरे पती को लकणियों का गठर देख मुग पैदा होगा, वह यहां रुकेगा, नाश्ता पानी खा कर मां से मिलने जाएगा, तब तू लकणियों का बोज उठा कर जाना और चौक में गठर डाल कर जोर से आवाज लगाना लो सासू जी, लकणियों का गठर लो, भूसी की रोटी दो, नारियल के खेपड़े में पानी दो, आज मेहमान कौन आया है, माताजी से बागत अच्छा करवह प्रसंद मन से लकणियों के तीन गठर बनाई, एक नदी के किनारे पर और एक माताजी के मंदिर पर रखा, इतने में मुसाफिरा पहुंचा, सूखी लकणि देख उसकी इच्छा उत्पन हुई कि हम यही पर विश्राम करें और भोजन बना कर खापी कर गाउंव जाएं, इसी तरह रुत कर भोजन बना, विश्राम करके गाउंव को आज मेहमान कौन आया है, यह सुनकर उसकी सास बाहर आकर अपने दिये हुए कश्टों को भूलाने है तो खती है, बाहु ऐसा क्यों खती है, तेरा मालिक ही तो आया है, अबेट, मीठा भात खा, भोजन कर, कपड़े गहने पहिन, उसकी आवाज सुन उसका पती बाहर आता ह अंगूठी देख व्याकुल हो जाता है, मा से पूछता है मा यह कौन है, मा बोली बेटा यह तेरी बहु है, जब से तु गया है तब से सारे गांव में भटकती फिरती है, घर का कामकाज कुछ करती नहीं, चार फर आकर खा जाती है, वह बोला ठीक है मा मैंने इसे भी अब क्या था, बाहु सुख भोगने लगी, इतने में शुकरवार आया, शुकरवार वरत के उध्यापन में हुई भूल किया खटाई का इस्तेमाल, उसने पती से कहा मुझे संतोशी माता के वरत का उध्यापन करना है, पती बोला खुशी से कर लो, वह उध्यापन की तैया लड़के जीम ने आए खीर खाना पेट भर खाया, परंतु बाद में खाते ही खने लगे हमें खटाई दो, खीर खाना हमको नहीं भाता, देखकर अरुची होती है, वह खने लगी भाई खटाई किसी को नहीं दी जाएगी, यह तो संतोशी माता का प्रसाद है, लड़के उठ खड़े हुए, बोले पैसा लाओ, भोली बाहु कुछ जानती नहीं थी, उन्हें पैसे दे दिये, लड़के उसी समय हट करके इमली खटाई ले खाने लगे, यह देखकर बाहु पर माताजी ने कोप किया, राजा के दूत उसके पती को पकड़ कर ले गए, जेठ जेठानी मनमाने वचंतने लगे, लूट-लूट कर धन इकठा कर लाया है, अब सब मालूम पर जाएगा जब जेल की मार खाएगा, बाहु से यह सहन नहीं हुए, मा संतोशी से मांगी माफी रोती हुई माताजी के मंदर गई, उकने लगी है माता, तुमने क्या किया, हंसा कर अब भक मा बोली अब धूल मत करना, वह पती है, अब धूल नहीं होगी, अब बतलाओ वे कैसे आवेंगे, मा बोली जा पुतरी तेरा पति तुझे रास्ते में आता मिलेगा, वह निकली, राह में पती आता मिला, वह पूछी कहां गए थे, वह पने लगा इतना धन जो कमाया है, उ शक्ति ने कहा करो, बहु फिर जेठ के लड़कों को भोजन को खने गई, जेठानी ने एक दोग बातें सुनाई, और सब लड़कों को सिखाने लगी, तुम सब लोग फले ही खटाई मांगना, लड़के भोजन से फलेखने लगे हमें खीर नहीं खानी, हमारा जी बिगरता है, कुछ खटाई खाने को दो, वह बोली खटाई किसी को नहीं मिलेगी, आना हो तो आओ, वह ब्राहमन के लड़के लाकर भोजन कराने लगी, यथा शक्ति दक्षिना की जगह है कईक फल उन्हें दिया, संतोशी माता प्रसंद हुई, संतोशी माता का फल माता की कृपा हो बचने से सनामुख, उपर सून के समान होथ, उस पर मक्षियां भिन्भिन कर रही थी, देहली पर पैर रखते ही उसकी सास चिल्लाई देखो रे, कोई चुडैल डाकिन चली आ रही है, लड़कों इसे भगाओ, नहीं तो किसी को खा जाएगी, लड़के भगाने लगे, चि या उतावली हुई है, बच्चे को पटक दिया, इतने में मा के प्रताप से लड़के ही लड़के नजर आने लगे, वह बोली मा मैं जिसका वरत करती हूँ, यह संतोशी माता है, सबने माता जी के चरण पकर लिये और विंती कर्खने लगे है माता, हम मूर्ख हैं, अग्या माता सब को दे, जो पढ़े उसका मनुरत पूर्ण हो, बोलो संतोशी माता की जय, जय संतोशी माता की आरती आरती, जय अंबे गोरी, मैया जय शियामा गोरी